Hello friends, this is Ramiz, certified fitness trainer. Welcome back to my YouTube channel Fitness R seven. Friends, आज वार्म अप में हम सबसे पहली एक्सरसाइज करेंगे पीवीसी और towel pass through ten repetitions. दूसरी एक्सरसाइज करेंगे इंच वॉर्म फाइव रेपिटेशंस और लास्ट तीसरी एक्सरसाइज करेंगे alternate Samson stretch five repetitions each side. और इन सब एक्सरसाइजों का हम तीन राउंड करेंगे। सबसे पहले P V C pass through ten repetitions करेंगे। P V C pass through exercise को आप ज़रूर ज़रूर करें क्योंकि ये एक्सरसाइज हमारे शोल्डर मोबिलिटी को इंक्रीज़ करने के लिए बहुत ही ज़रूरी एक्सरसाइज है। हमारी अगली एक्सरसाइज होगी inch worm. Inch worm exercise आपके लिए न्यू होगी और इस एक्सरसाइज को परफॉर्म करते हुए आपकी body little bit uncomfort feel करेगी, बट ये एक्सरसाइज हमारी मसल्स को स्ट्रेच करने के लिए, हमारे जॉइंट्स को खोलने के लिए और हमारी फ्लेक्सिबिलिटी को इंक्रीज़ करने के लिए बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज है। आप इस एक्सरसाइज को ध्यान से देखें और इसे ज़रूर ज़रूर परफॉर्म करें। नेक्स्ट एक्सरसाइज होगी सैमसन स्ट्रेच। सैमसन स्ट्रेच में हम हमारी लोअर और अपर दोनों बॉडी को स्ट्रेच करते हैं। जब हम पैर को आगे रखते हैं तो हम हमारे हैमस्ट्रिंग, क्वाड्स, ग्लूट्स को स्ट्रेच करते हैं और हमारे हाथों को उठाकर हम अपने लेट्स को और हमारे ट्राइसेप मसल्स को स्ट्रेच करते हैं। सैमसन स्ट्रेच को आप परफॉर्म करेंगे फाइव रेपिटेशन लेफ्ट और फाइव रेपिटेशन राइट लेग से। अब हम स्टार्ट करेंगे कंडीशनिंग। कंडीशनिंग आज हम थोड़े से अलग अंदाज में करेंगे। कंडीशनिंग में हम दो एक्सरसाइज करेंगे बैक टू बैक। पहली एक्सरसाइज होगी जंपिंग जैक, इसे हम पचास रेपिटेशन करेंगे और दूसरी एक्सरसाइज होगी अप डाउन, ये हम पंद्रह रेपिटेशन करेंगे और ये हमारा पहला सेट होगा। दूसरा सेट हम स्टार्ट करेंगे जंपिंग जैक पैंतीस रेपिटेशन और अप डाउन करेंगे बारह रेपिटेशन और हमारा तीसरा और आखिरी राउंड होगा जंपिंग जैक बीस रेपिटेशन और अप डाउन करेंगे नाइन रेपिटेशन और इस तरह से हम अपनी कंडीशनिंग को एंड करेंगे।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं जंपिंग जैक। जंपिंग जैक हम परफॉर्म करेंगे फिफ्टी रेपिटेशंस और इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे up and down thirty five repetitions. इन दोनों एक्सरसाइजों के बीच में हमें बिल्कुल भी रेस्ट नहीं करना है। हम रेस्ट कर सकते हैं थर्टी सेकेंड्स से एक मिनट तक का, लेकिन हमारा पहला राउंड कंप्लीट होने के बाद में, और इसके बाद में हम स्टार्ट करेंगे हमारा दूसरा राउंड। यहाँ पर हम सीखेंगे कि हमें किस तरह अप डाउन एक्सरसाइज परफॉर्म करना है। अप डाउन एक्सरसाइज परफॉर्म करने के लिए हमें जंप करते हुए अपने हाथों को ऊपर लेके जाना है। उसके बाद में जब हम फ्लोर पर आएंगे तो हमें पुशअप की पोजीशन लेना है, लेकिन पुशअप नहीं करना है, हमें अपने चेस्ट को फ्लोर से टच नहीं करना है और वापस खड़े होकर जंप करना है। लास्ट में हम करने वाले हैं cool down means stretching. Stretching में हम करेंगे आज शोल्डर स्ट्रेच एक मिनट के लिए, लेकिन इसके पहले आप प्लीज़ लाइक करें मेरे वीडियो को, शेयर करें मेरे वीडियो को उनके साथ जिन्हें आप फिट देखना चाहते हो, और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। चलिए स्टार्ट करते हैं स्ट्रेचिंग। आज शोल्डर स्ट्रेचिंग में हम वॉल का सपोर्ट लेंगे। आप एक बात को बिल्कुल भी ध्यान में रखें, हम जो भी मसल्स की स्ट्रेचिंग करते हैं उस वक्त आपका मसल्स माइंड कनेक्शन होना बहुत ही ज़रूरी है। हम वॉल के ऊपर हाथ टच रखेंगे और अपने एल्बो को बिल्कुल भी एक्सटेंड करके रखेंगे और हमारे शोल्डर में हमें फील करना है कि हमारे शोल्डर मसल्स स्ट्रेच हो रही है। और आप देख रहे हैं कि किस तरीके से मैं परफॉर्म कर रहा हूं, आप बिल्कुल भी इसी तरह परफॉर्म करें और कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं कि आपका वर्कआउट एक्सपीरियंस कैसा रहा। Be fit and fine. Thank you.